ये है दैनिक प्रातःकाल का डिजिटल एडिशन pratahkal live.
राजस्थान में 3 जुलाई से शुरू हुए विधानसभा सत्र में भजनलाल सरकार को कांग्रेस जमकर घेर रही है। इसको लेकर कई बार सदन में हंगामा होने से कार्रवाई भी स्थगित हुई है। इधर सरकार को अब कांग्रेस के साथ अपने ही विधायकों से खतरा होने लगा है। विपक्ष के साथ साथ अब बीजेपी के विधायक भी अपनी सरकार को घेर रहे हैं। ऐसे में इन विधायकों ने अपनी भूमिका विपक्ष के रूप में दर्शाई है। इसको लेकर सियासत में हलचल मची हुई है। राजनीतिक जानकार इस घटना के आगामी प्रभावों को समझने की कोशिश कर रहे हैं। चलिए जानते हैं कि आखिरकार बीजेपी के ऐसे कौन कौन से विधायक हैं जो अपनी ही सरकार को घेरते हुए विपक्ष की भूमिका निभा रहे हैं। एक है भाजपा के विधायक चंद्र कृपलानी। इन्होंने सरकार को घेरा है और प्रश्नकाल के दौरान सरकार से पूछा कि स्कूल और मातृ शिशु केंद्र खोलने के लिए आपके क्या मापदंड हैं। इस पर स्वास्थ्य मंत्री गजेंद्र सिंह ने जवाब दिया तो भाजपा विधायक संतुष्ट नजर नहीं आए। वहीं दूसरे हैं हाई प्रोफाइल सीट से सिविल लाइन से भाजपा विधायक गोपाल शर्मा जी, और उन्होंने भी विधानसभा में खाद्य सुरक्षा अधिकारियों की भर्ती और मिलावट को लेकर स्वास्थ्य मंत्री गजेंद्र सिंह को जमकर घेरा। विधायक के पूछे गए सवाल पर मंत्री ने जवाब दिया तो विधायक जी यानी कि गोपाल शर्मा जी असंतुष्ट नजर आए। तीसरे हैं बीजेपी के वरिष्ठ नेता प्रताप सिंह। इन्होंने कहा कि जो प्रस्ताव हम पढ़ते हैं इसको लेकर दो सौ पंचानवे में सवाल लगाते हैं, इसका हमें आज तक जवाब नहीं दिया गया। यही नहीं, अन्य विधायकों को भी दो सौ पंचानवे को लेकर जवाब नहीं मिला है। ये सभी विधायकों के दिल की पीड़ा है। चौथे विधायक हैं केसाराम चौधरी। इन्होंने भी अपने सरकार को घेरा। इन्होंने कहा है कि 24 महीने 26 दिन तक उनके क्षेत्र में बिना लीज के खनन हुआ है। इस पर विधायक ने पूछा कि उन पर कोई कार्रवाई क्यों नहीं हुई। इस दौरान विधायक जी की मंत्री गजेंद्र सिंह के साथ में हल्की फुल्की बहस भी हुई। मंत्री ने कहा कि पहले मुझे मूल सवाल का जवाब तो देने दीजिए। इस दौरान मंत्री जी ने बताया कि बजरी माफिया के खिलाफ मारपीट के 12 प्रकरण दर्ज हैं। वहीं पे पांचवें विधायक हैं जो कि पूर्व मंत्री रह चुके हैं, बीजेपी के वरिष्ठ विधायक कालीचरण सराफ, और इन्होंने चिकित्सा मंत्री गजेंद्र सिंह पर तंज कसते हुए हमला किया। उन्होंने कहा है कि मंत्री जी, जो अफसरों ने आपको लिख कर दिया है वही जवाब आपने पढ़ दिया, आपका जवाब बिल्कुल गलत है। अब देखते हैं कि आगे क्या होता है और इसके क्या नतीजे निकल कर आते हैं कि क्यों बीजेपी के विधायक ही बीजेपी को घेरने में लगे हुए हैं और विपक्ष की भूमिका निभा रहे हैं।